Hare Krishna. बहुत दिनों से मेरे रेसिपी वीडियोस बहुत कम आ रहे हैं। मैं कहाँ हूँ, क्या कर रही थी, आज मैं आपके साथ वो सब कुछ शेयर करने वाली हूँ और साथ ही एक Healthy Breakfast recipe बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से निकले थे सहारनपुर के लिए, जहाँ मेरे कज़िन के बेटे की मैरिज थी। वहाँ पर हमने खूब एंजॉय किया। मैरिज तो हम सभी इंजॉय करते हैं, पर मैं पर्सनली वहाँ ज़्यादा इंजॉय करती हूँ जहाँ मेरे सभी अपने मिल जाते हैं। मुझे छोटे बड़े सब लोग जहाँ मुझे मिल जाएँ तो बस मैं बहुत खुश होती हूँ, पर्सनली बहुत इंजॉय करती हूँ। और वैसे भी मेरा ऐसा मानना है कि लाइफ अगर आपको थोड़ा सा खुश होने, मुस्कुराने और हंसने का मौका दे तो उस मौके को गवाइए मत। कि नेक्स्ट डे हम निकल गए थे हरिद्वार के लिए और हरिद्वार में हमने हर की पौड़ी पर गंगा जी में स्नान किया और उसके बाद हम निकल गए थे देहरादून के लिए। देहरादून हम शाम को पहुंच गए थे और वहां पर हमने बीजापुर गेस्ट हाउस में स्टे किया। वहां का स्टाफ बहुत अच्छा था, वहां का खाना भी बहुत ही सिंपल और बहुत ज़्यादा टेस्टी था। देहरादून हम जब शाम को पहुंच गए थे तो हमारे पास टाइम था, तो इसलिए हम लोग वहां से निकल गए थे टपकेश्वर महादेव मंदिर के दर्शन के लिए। और हम अपने आप को बहुत लकी मानते हैं, हम यानी कि मैं अपने मम्मी और भैया के साथ गई थी और वहाँ वहाँ पर हम आरती के समय पहुँचे थे और वहाँ के जो दर्शन थे वो बहुत बहुत सुंदर थे। वहाँ की मैं आपको कुछ झलकियाँ दिखा रही हूँ। उस समय ये आरती हो रही है वहाँ पर और इसे टपकेश्वर महादेव मंदिर इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये देखिए इस तरीके से वहाँ पर एक गुफा टाइप बनी हुई है और वहाँ उस गुफा में जगह जगह पर पानी टपक रहा है, तो इसलिए इसका नाम टपकेश्वर महादेव मंदिर है। इसके बाद हम रात को गेस्ट हाउस में ही आकर सो गए थे और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में यानी 26 सितंबर मैं सुबह 9 बजे ही निकल गई थी। गवर्नर हाउस में हम लोग इन्वाइटेड थे वुमेन इनोवेटर क्रिएटर फेस्ट के लिए। गवर्नर हाउस में एंट्री करना ही हमारे लिए हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी, एक सम्मान की बात थी। तो बस वो बहुत अच्छी वाली फीलिंग थी और इसके लिए मैं तृप्ति जी और पूरी वुमेन इनोवेटर टीम को तहे दिल से शुक्रिया कहना चाहती हूँ।
Please welcome Rita Arora with a huge round of applause and acknowledgement. Make her feel like it.
और नेक्स्ट डे हम लोग देहरादून के न्यूज़पेपर्स में और टीवी चैनल पर भी थे और बस सेम डे ही हम लोग वापस आ गए थे।
क्षेत्र की महिला विशेषज्ञों को आमंत्रित किया गया, जिन्हें राज्यपाल ने अवार्ड देकर सम्मानित किया।
मैं यहाँ पर दिल्ली आ गई थी और नेक्स्ट डे ही मेरा बर्थडे था, जिसके लिए मेरे बच्चों ने सरप्राइज़ पार्टी रखी थी। मतलब मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि उन्होंने इस तरीके से वेन्यू बुक किया हुआ है और सभी को इनवाइट किया हुआ था। मेरे लिए बिल्कुल हैरान हो गई थी मैं सबको देख करके वहाँ पर, पर बहुत अच्छा लगा, बहुत मुझे मज़े आ रहे थे, एंजॉय कर रही थी मैं वहाँ पर। इन्हीं सब बातों को लेकर के मैं हर दिन रात को सोने से पहले अपने भगवान को, अपने ठाकुर जी को शुक्रिया कहना कभी नहीं भूलती हूँ, क्योंकि जो मुझे मिल रहा है या जो मुझे दिया है भगवान ने, उसके लिए मैं हर दिन उनका शुक्रिया करती हूँ। नेक्स्ट डे मैं अब आपके साथ अपनी ये Breakfast recipe शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए हम यहाँ पर गैस पर एक लीटर दूध उबलने के लिए रख देंगे, क्योंकि आज हम इससे पनीर बनाने वाले हैं। आप चाहें तो इसकी जगह पर रेडीमेड पनीर भी ले सकते हैं।
मैंने यहाँ पर कप में थोड़ा सा पानी लिया हुआ है, इसमें थोड़ा सा सिरका डाल देंगे और ये सिरके वाला पानी हम थोड़ा थोड़ा करके दूध में डाल देंगे। ये देखिए, जैसे ही दूध पूरी तरह फट गया है तो बस अब हम यहाँ पर इसे डालना बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे और पनीर को अच्छे से धोकर और अच्छे से निचोड़ देंगे। और ये जो बचा हुआ पानी है आज हम इसी से ही आटा मलेंगे। तो ये जो पनीर वाला बोल है इसी में ही मैं यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा डाल रही हूँ। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे हाथ से क्रश करके। और ये छेने वाला पानी जब हल्का सा गुनगुना है तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसका नॉर्मल आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। एक छोटा चम्मच देसी घी डाल देंगे और ये देखिए आटा लग करके तैयार हो गया है। और यहाँ पर हमने एक कप सोयाबीन को भी अच्छे से सॉफ्ट होने तक उबाल लिया है, थोड़ा सा नमक डाल करके। इसे एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे और फिर इसे अच्छे से निचोड़ कर हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे पल्स पर ग्राइंड करेंगे। बहुत ज़्यादा आपको इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। ये देखिए हल्का सा ग्राइंड कर लिया है और ये पनीर को भी हमने अच्छे से निचोड़ लिया है, यानी इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। इसे परात में निकाल लेंगे। अब इसमें मैं थोड़े से कटे हुए प्याज डाल रही हूँ, थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, थोड़ा नमक डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा चाट मसाला और चिली फ्लेक्स डाल देंगे और भुना हुआ जीरे का पाउडर और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो यहाँ पर आप प्याज ना डालें। अब इसे हम इस मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और यहाँ पर सोयाबीन को भी मैंने कपड़े में डालकर अच्छे से निचोड़ लिया है। इसमें भी हम थोड़ा सा कटा हुआ प्याज डाल देंगे, थोड़ा नमक, चिली फ्लेक्स, कसूरी मेथी, चाट मसाला, आमचूर पाउडर और साथ ही एक चम्मच पाव भाजी मसाला डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप पाव भाजी मसाला नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और ये भी तैयार हो गया है मिक्सचर। अब हम आटे में से एक लोई ले लेंगे और इसे बेल लेंगे पतला इस तरीके से। और अब इसके एक साइड में यहाँ पर थोड़ा सा पनीर रख रही हूँ और साथ ही एक साइड में मैं यहाँ पर थोड़ा सा सोयाबीन का मिक्सचर रख दूंगी और इसे इस तरीके से दूसरी तरफ से उठाकर कवर कर देंगे और इसे ट्रायंगल शेप दे देंगे। अब हम इसे सूखे आटे से कोट कर लेंगे और इसे बेल लेंगे। ये देखिए हमारा ट्रायंगल परांठा तैयार है और अब इसे गरम तवे पर डाल देंगे और जब ये हल्का सा सिक गया है तो इसे पलट देंगे और दोनों साइड घी लगाकर इसे अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए बाकी के सारे परांठे हम बिल्कुल इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी परांठा है। आप चाहें तो इसे रूखा खाएं या फिर अचार के साथ या दही के साथ। मुझे तो ये रूखा भी बहुत पसंद है और ये परांठा बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम रहता है बहुत समय तक भी, क्योंकि हमने इसे छेने के पानी से मला था। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा हेल्दी परांठा बनकर के तैयार है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.